Hello my dear students, welcome back to our YouTube channel. Now in this lecture we will solve practice set 3 of chapter number 1. तो क्वेश्चन है बच्चों, draw triangles with the measures given below. हमें क्या करना है, ट्रायंगल ड्रॉ करना है using the measure given in the question. ठीक है ना। प्रीवियस वाले practice set 2 में भी हमने क्या किया था बच्चों, ट्रायंगल ही कंस्ट्रक्ट किया था और वहां पर भी कुछ मेजरमेंट गिवन थे। तो वो वाले practice set में और practice set 3 में कुछ न्यू क्या है बच्चों, तो प्रीवियस वाले practice set में क्या था कि ट्रायंगल के साइड्स के लेंथ गिवन थे और हमने ट्रायंगल ड्रॉ किया था। नाउ practice set 3 में क्या है, एक एंगल भी आपको दिया है, यहाँ पे देखो एक एंगल है और दो साइड्स गिवन है। अभी हमें क्या करना, अगेन इन सारे मेजरमेंट को यूज करके हमें ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट करना सीखना है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। In triangle MAT, length of MA is equal to 5.2 centimeter, measurement angle A is equal to 80 degree, length AT is equals to 6 centimeter. तो सबसे पहले हम क्या करेंगे बच्चों, फेयर फिगर ड्रॉ करने के पहले हम बच्चों रफ फिगर ड्रॉ करेंगे ना। रफ फिगर ड्रॉ करेंगे तो फेयर फिगर बिल्कुल भी रॉन्ग नहीं होगा। तो यहाँ पे मैंने स्मॉल सा ट्रायंगल ड्रॉ कर दिया है। अब बच्चों यहाँ पे देखो दो साइड्स गिवन है, तो दोनों में से कोई भी एक हमें क्या करना है, बेस कंसिडर करना है। तो एम ए को हम बेस कंसिडर कर देते। उसके बाद रिमेनिंग वर्टेक्स क्या बचा, ट्रायंगल में तीन ही वर्टेक्स होते हैं, तो एम ए के बाद रिमेनिंग क्या बचा, ये जो है ये हो गया वर्टेक्स टी। नाउ एम ए का साइड लेंथ कितना है, साइड एम ए है 5.2 सेंटीमीटर, तो यहाँ लिख देंगे 5.2 सेंटीमीटर। एंगल ए क्या है, एंगल ए है 80 डिग्री, तो यहाँ पे 80 डिग्री लिख दोगे। और ए टी कितना है, ए टी है 6 सेंटीमीटर, तो यहाँ पे 6 सेंटीमीटर लिख दोगे। अब क्या करोगे, ये बन गया आपका रफ फिगर। अब आप क्या करोगे, फेयर फिगर ड्रॉ करोगे। तो बच्चों सबसे पहले क्या करेंगे, हम बेस वाली लाइन ड्रॉ करेंगे। तो बेस वाली लाइन क्या है बच्चों, 5.2 सेंटीमीटर है। बेस वाली लाइन क्या है, 5.2 सेंटीमीटर है। तो 5.2 सेंटीमीटर का हम क्या करेंगे बच्चों, एक लाइन सेगमेंट ड्रॉ करेंगे। तो यहाँ पे मैंने 5.2 सेंटीमीटर का एक लाइन सेगमेंट ड्रॉ कर दिया। ठीक है, अब इसके बाद क्या करेंगे हम, इसके बाद हम लेंगे यहाँ पे, पहले तो हम देखो यहाँ पे पॉइंट मार्क कर देंगे एम और यहाँ पे ए। नाउ एंगल ए कितना है, एंगल ए है 80 डिग्री, तो हम ए पर क्या रखेंगे, पॉइंट ए पर रखेंगे प्रोटेक्टर। प्रोटेक्टर को रख के हम बच्चों क्या करेंगे, 80 डिग्री मेजर मार्क करेंगे। अब 80 डिग्री कहाँ से काउंट करेंगे, यहाँ पर है ना लाइन सेगमेंट, तो यहाँ पे 0 है, तो 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, 80 डिग्री मार्क कर देंगे। इसके बाद हम रिमूव करेंगे प्रोटेक्टर को और ये जो हमने मार्क किया है इसको हम क्या करेंगे, ए से जॉइंट कर देंगे यूजिंग रूलर।
अब इसके बाद भी हमें ए टी जो साइड है मतलब वर्टेक्स टी हमें नहीं मिला है अभी तक ट्राइंगल का, तो वर्टेक्स टी कब मिलेगा, जब हम यहाँ पर ए टी जो डिस्टेंस है, ए टी का जो लेंथ है साइड ए टी कितना है, सिक्स सेंटीमीटर है, तो हम क्या करेंगे, रूलर लेंगे, राउंडर लेंगे, राउंडर में सिक्स सेंटीमीटर का लेंथ हम क्या करेंगे बच्चों, मेजर करेंगे। ये मैंने मेजर कर लिया। इसके बाद हम रखेंगे पॉइंट ए पर और हम यहाँ पे एक आर्क फॉर्म करेंगे। तो अब आपको ये आर्क और ये जो लाइन थी इसका इंटरसेक्शन पॉइंट आपको यहाँ पे मिल गया। ये क्या है, ये है पॉइंट टी। तो यहाँ आप लिख दोगे पॉइंट टी, यहाँ पे आप एरो बना दोगे और इसके बाद टी और पॉइंट एम को आप ज्वाइंट कर दोगे। ठीक है, एम और टी को आप क्या करोगे, ज्वाइंट कर दोगे। तो ये हो गया ट्राइंगल फॉर्म हो गया एम ए टी। अब इसके बाद क्या करेंगे बच्चों, यहाँ पे जो भी लेंथ गिवन थे या तो फाइव पॉइंट टू सेंटीमीटर थे, आप फाइव पॉइंट टू लिख दो। ये एंगल है एटी डिग्री है तो यहाँ पे एटी डिग्री ऐसे लिखो। ए टी कितना है, सिक्स सेंटीमीटर है तो यहाँ पे सिक्स सेंटीमीटर मार्क कर दो। ये हो गया ट्राइंगल कंप्लीट हो गया ड्रॉ करके। सो बच्चों अब स्टार्ट करते हैं सेकंड क्वेश्चन। देखो सेकंड क्वेश्चन क्या है, यहाँ पे ऑलरेडी मैंने लिख के रखा है। सेकंड क्वेश्चन है in triangle N T S measurement angle T है forty degree, length of N T is equals to length of T S is equal to five centimetre है। यहाँ पे हम लिख देंगे ये क्या है, रफ फिगर है। नाउ इसके बाद बच्चों बेस वाली साइड हमें कंसिडर करना है, तो किसी भी एक साइड को हम बेस कंसिडर कर देंगे, तो टी एस को हमने बेस कंसिडर कर दिया। ठीक है, इसके बाद बच्चों हम क्या करेंगे, अब रिमेनिंग वर्टेक्स क्या बचा है ट्राइंगल का, एन, तो एन यहाँ पे लिख देंगे। इसके बाद एंगल टी कितना है, फोर्टी डिग्री, तो फोर्टी डिग्री यहाँ पे हम मार्क कर देंगे। ये हो गया ट्राइंगल कंप्लीट। टी एस है फाइव सेंटीमीटर और एन टी, एन टी कितना है, एन टी भी है फाइव सेंटीमीटर, तो यहाँ पे दोनों जगह फाइव फाइव सेंटीमीटर हम लिख देंगे। अब इसके बाद हमें क्या करना है, इसके बाद हमें ट्राइंगल कंस्ट्रक्ट करना है। तो अब हम क्या करेंगे, फाइव सेंटीमीटर लेंथ का एक सेगमेंट ड्रॉ करेंगे। फाइव सेंटीमीटर का बच्चे यहाँ पे क्या करेंगे, एक सेगमेंट ड्रॉ करेंगे। ये ड्रॉ कर दिया, इसको हम नेमिंग कर देंगे टी और ये है एस। नाउ टी क्या है, एंगल टी है फोर्टी डिग्री, तो पॉइंट टी पर हम क्या करेंगे, प्रोटेक्टर रखेंगे। प्रोटेक्टर रख के हम फोर्टी डिग्री का एक एंगल मार्क करेंगे बच्चों। यहाँ पे देखो आपको ध्यान से रखना है, एकदम बेस लाइन जो है एकदम करेक्ट होनी चाहिए। फोर्टी डिग्री यहाँ से हम zero, ten, twenty, thirty, forty degree mark कर देंगे बच्चों। मार्क करने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये जो मार्क किया है ये पॉइंट और ये टी, इसको हम क्या करेंगे बच्चों, ज्वाइंट कर देंगे। ठीक है, ये हमने ज्वाइंट कर दिया। नाउ इसके बाद टी एन, एन वाला जो वर्टेक्स है, एन जो है बच्चों अभी तक हमें नहीं मिला है, तो कब मिलेगा, जब हम ये टी एन मेजर करेंगे। तो टी एन कितना है, फाइव सेंटीमीटर है ना, तो फाइव सेंटीमीटर हम क्या करेंगे, इसमें मेजर करेंगे बच्चों। यहाँ से इस तरीके से मेजर कर लिया मैंने। अब इसके बाद मैं क्या करूँगी, इसे पॉइंट टी पर रखूंगी, राउंडर के पॉइंटर को, और एक आर्क कट करूंगी। ठीक है, एक आर्क फॉर्म करूंगी।
तो आर्क और ये जो लाइन है इसका इंटरसेक्शन पॉइंट आपको मिल गया। ये इंटरसेक्शन पॉइंट ही क्या है, एन है। यहाँ हम मार्क एरो बना देंगे और फिर एन और एस को हम क्या करेंगे, यूजिंग स्केल, ठीक है, स्केल यूज करके हम क्या करेंगे बच्चों, इसको जॉइंट कर देंगे। तो ये जॉइंट हो गया। अब इसको नेमिंग कर देंगे। ये है 40 डिग्री, तो यहाँ लिख दो 40 डिग्री। ये 5 सेंटीमीटर लिख दो यहाँ पे, यहाँ पर भी 5 सेंटीमीटर लिख दो। ये हो गया ट्रायंगल कंप्लीट। तो होपफुली बच्चों आपको समझ में आ रहा होगा ना। चलो अभी थर्ड क्वेश्चन पे आते हैं। थर्ड क्वेश्चन है in triangle F U N length of F U is equal to 5 centimetre, length of U N is equal to 4.6 centimetre, measurement angle U है 110 डिग्री। तो यहाँ पे मैंने रफ फिगर के लिए ऑलरेडी एक स्मॉल ट्रायंगल ड्रॉ कर दिया है, इसको हम लिख देंगे रफ फिगर। अब बच्चों आप एफ यू या यू एन दोनों में से कोई भी साइड आप क्या कर सकते हो, बेस कंसिडर कर सकते हो। तो यू एन मैंने यहाँ पे लिख दिया, तो रिमेनिंग क्या है, वर्टेक्स एफ है। नाउ यू एन है कितना, 4.6 सेंटीमीटर, एंगल यू क्या है बच्चों, 110 डिग्री, और उसके बाद एफ यू क्या है, एफ यू है 5 सेंटीमीटर। तो ये हो गया रफ फिगर कंप्लीट। चलो अब फेयर फिगर ड्रॉ करते हैं। तो रफ फिगर के लिए सबसे पहले base line, sorry fair figure के लिए सबसे पहले क्या करते हैं, बेस लाइन ड्रॉ करेंगे ना। तो बेस लाइन कितना है, 4.6 है, तो 4.6 सेंटीमीटर का क्या करेंगे बच्चों, एक लाइन सेगमेंट ड्रॉ करेंगे। यहाँ पे मैंने रख दिया स्केल, दिख रहा होगा देखो। अब 4.6 सेंटीमीटर का मैं क्या करूंगी, यहाँ पे एक लाइन सेगमेंट ड्रॉ करूंगी, ठीक है। ये देखो अब इसको नेमिंग कर देंगे, ये क्या है यू और ये है, ये है सेगमेंट यू एन. यहाँ पे लिख देंगे 4.6 सेंटीमीटर। नाउ एंगल यू क्या है बच्चों, यू है 110 डिग्री। तो हम क्या करेंगे, पॉइंट यू पे रखेंगे प्रोटेक्टर को और बच्चों हम यहाँ पे 110 डिग्री मार्क करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर है ना लाइन सेगमेंट, तो यहाँ से ये हो गया 90, 100, 110। तो यहाँ पे आप क्या करोगे, मार्क करो, ये क्या है 110। अब ये जो पॉइंट आपने मार्क किया है और यू, इसको आप क्या करोगे बच्चों, रूलर की हेल्प से जॉइंट कर दोगे ऐसे, ठीक है। इसके बाद भी आपको वर्टेक्स एफ नहीं मिला है। वर्टेक्स एफ कब, कब मिलेगा, जब आप यू एफ का लेंथ कितना है बच्चों, 5 सेंटीमीटर है ना, साइड यू एफ 5 सेंटीमीटर है। तो आपको क्या करना होगा, यहाँ पे आप राउंडर में 5 सेंटीमीटर का लेंथ मेजर करोगे बच्चों, और यहाँ पर आपने मेजर कर लिया 5 सेंटीमीटर, आप रखोगे यहाँ पे वर्टेक्स यू पे रखोगे, पॉइंट यू पे रख के आप एक आर्क कट करोगे बच्चों यहाँ पे। अब आपको ये आर और ये जो लाइन है इसका एक इंटरसेक्शन पॉइंट मिल गया, यही है पॉइंट एफ, ठीक है।
अब आप एफ और एन को क्या करोगे बच्चों, ज्वाइंट कर दोगे with the help of scale से। यहाँ एरो बना दोगे हर एक जगह पे, जहाँ पर भी नेमिंग है वहाँ पे आप नेमिंग कर दोगे। ये फाइव सेंटीमीटर है तो आप यहाँ फाइव सेंटीमीटर लिख दो, यहाँ फोर पॉइंट सिक्स लिख दो, यहाँ हंड्रेड एंड टेन डिग्री लिख दो। तो ये हो गया बच्चों ट्रायंगल कंप्लीट हो गया, ठीक है। चलो अभी हम फोर्थ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। नाउ देखो बच्चों फोर्थ क्वेश्चन है, in triangle P R S length of R S is equals to 5.5 centimeter, length of R P is equal to 4.2 centimeter, measurement angle R है बच्चों 90 डिग्री। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे आपने कोई किसी भी साइड को हमें क्या करना है, बेस कंसिडर करना है, वेदर आर एस भी ले सकते हो आर पी भी ले सकते हो। क्यों हम दोनों में से कोई भी एक साइड ले सकते हैं, क्योंकि एंगल बच्चों क्या है, देखो मेजरमेंट एंगल आर ड्रॉ करना है तो आर आप यहाँ पे भी ड्रॉ कर सकते हो, ट्रायंगल के यहाँ पे भी ड्रॉ कर सकते हो। तो आर जो है वो आपके बेस वाली साइड में प्रेजेंट होना चाहिए, आर वर्टेक्स। तो आर यहाँ पे दोनों ही साइड में प्रेजेंट है ना, तो आप किसी भी साइड को क्या कर सकते हो, बेस कंसिडर कर सकते हो। तो यहाँ पे हम सपोज क्या करते हैं कि आर एस को हम बेस कंसिडर कर लेते हैं। तो यहाँ पे रिमेनिंग वर्टेक्स क्या होगा बच्चों ट्रायंगल का, ये हो गया पी। तो आर एस कितना है, 5.5 सेंटीमीटर है, तो यहाँ पे हम 5.5 सेंटीमीटर लिख देंगे। सिमिलरली यहाँ पे बच्चों एंगल आर क्या है 90 डिग्री, तो यहाँ पे हम लिखेंगे 90 डिग्री। Now R P कितना है बच्चों, आर पी है 4.2 सेंटीमीटर, तो यहाँ पे हम लिखेंगे 4.2 सेंटीमीटर। अब इसके बाद हम क्या करेंगे बच्चों, फेयर फिगर कंस्ट्रक्ट करेंगे। तो उसके लिए हमें बेस वाला साइड ड्रॉ करना होगा ट्रायंगल का। तो बेस वाला साइड है आर एस, तो यहाँ पे मैं 5.5 सेंटीमीटर का क्या करूँगी बच्चों, एक लाइन सेगमेंट ड्रॉ करूँगी, ठीक है। तो मैं एक लाइन सेगमेंट ड्रॉ कर लेती हूँ 5.5 सेंटीमीटर का। ये मैंने सेगमेंट ड्रॉ कर दिया। अब हम इस सेगमेंट को नेम कर देंगे, ये है आर एस। अब हम क्या करेंगे बच्चों, आर पर 90 डिग्री फॉर्म करेंगे। तो आर पॉइंट आर पे मैंने क्या किया, मैंने प्रोटेक्टर रख दिया, ठीक है। पॉइंट आर पर मैंने प्रोटेक्टर रख दिया। प्रोटेक्टर रखकर अब मैं क्या करूँगी, 90 डिग्री पे यहाँ पे मार्क करूँगी, यहाँ पे 90 डिग्री पे मार्क करूँगी। इसके बाद जो पॉइंट मैंने मार्क किया है और ये जो पॉइंट आर है इसको हम जॉइंट कर देंगे with the help of scale. Now R P कितना है बच्चों, आर पी यानी पी पॉइंट कब मिलेगा, जब मैं आर पी जो लेंथ गिवन है, आर पी साइड कितना है 4.2 सेंटीमीटर है, तो हम क्या करेंगे, राउंडर लेंगे। राउंडर में बच्चों 4.2 सेंटीमीटर जो है ये हम मेजर करेंगे, ठीक है।
फोर पॉइंट टू, एक मिनट बच्चों, फोर पॉइंट टू मैंने क्या किया, मेजर कर लिया। अब बच्चों मैं यहाँ पे रखूंगी आर पे और एक आर्क कंस्ट्रक्ट करूंगी, ठीक है। अब आ, यहाँ पे आपको मिल गया एक इंटरसेक्शन पॉइंट भी होगा पॉइंट पी, यहाँ पे आप एरो बना दोगे। पी और एस को आप क्या करोगे बच्चों, स्केल से इस तरीके से आप जॉइंट कर दोगे यहाँ पे। नाउ ये मिल गया आपको ट्रायंगल। अब आप यहाँ पे 90 डिग्री भी लिख सकते हो और इस तरीके से एक स्मॉल स्क्वायर भी बना सकते हो। यहाँ पे आपने लिख दिया ये है 5.5 सेंटीमीटर और ये है बच्चों 4.2 सेंटीमीटर। तो यहाँ पे हो गया क्वेश्चन फोर भी फिनिश, ट्रायंगल फॉर्म हो गया। नाउ बच्चों पर practice set 3 फिनिश हो गया। तो अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching the video.